नमस्कार विवर्स मैं हूँ अमीश देवकन और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोग प्रिय कारेकरम आर पार पहले नियोता दो अब प्रान प्रतिश्टा में जाने से साफ नो और साफ नो यानी साफ इंकार ये उस विवक्ष का हाल है विवर्स दर्शकों जो पिछले दो महीने से रट लगाए रखा था कि राम मंदिर के कारेकरम में हमें भी नियोता चाहिए हमें भी जाना है क्योंकि ये अकेले भारतिय जन्ता पार्टी का कारेकरम बिलकुल नहीं है लेकिन तारीक नजदीक आते ही नियोता मिलते ही पूरे विपक्ष ने पल्टी मार दी है ना सोनिया गांदी ना मलिका अरजुन खरगे ना धीर रंजन चौधरी ना ममता बेनरजी ना सीतारम यचूरी ना अकिलेश रियादव कोई भी आयोध्या जाने को तैयार नहीं है और अकिलेश रियादव ने तो दो कदम आगे बढ़कर और निमंतरण देने वालों को ही पहचानने से साफिंकार कर दिया सवाल ये है दर्शकों विवर्स कि निमंतरण फुकराने के पीछे कहीं वोट बैंक वाला एक बड़ा एंगल तो नहीं है क्योंकि अकिलेश रियादव की पार्टी के स्वावी परसाद मौरिया ने मंदर के कारस्व को अराजक पता डाला है और तो और उनको मरवाने के फैस्टे को भी पूरी तरह सही करार दिया है लेकिन मुद्दा ये भी है कि क्या विपक्ष राम मंदर के मामले में दश्को पुरानी गलती एक बार फिर दोरा रहा है आज इसी सवाल पर होगी देश की सबसे परमानिक बहस वोर्ट बैंक से प्यार निमंतरण आस्विकार आज का आर पार इसी पर वीवर्ज़ अखिलेश यदव, परान प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे गांधी, परान प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे राहुल गांधी प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे मलिकार जुन खडगे प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे ममताब एनर्जी प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगी लेकिन प्रान प्रतिष्ठा का निमंतरन अस्वीकार करने पर सियासी बखेडा खडा हो गया है अख्लेश यादव जी के सिर्फ पर स्वामी प्रसाद मौरिया जी का भूत सबार हो गया है अख्लेश यादव जी स्वामी प्रसाद मौरिया से इतने डरते हैं इतने डरते हैं जैसे बच्चा डरता न भूत से इस तरह डरते हैं मंत्रन को ठुकराना परमदर भाग का विशे उधर श्रीकृष्ट जन्मभूमी के मुख्य पक्षकार मनीश यादव ने अखिलेश यादव को पत्र लिख कर पूछा है कि आप कभी मथुरा में श्रीकृष्ट जन्मभूमी क्यों नहीं गए लेकिन इसी बीच विवादों के स्वामी ने कार सिवकों को अराजक बताकर नया बवाल मचा दिया स्वामी परशाद मौरया जी को अपना नाम बदल कर भी कुछ और रख लेना चाहिए जैसे कभी लोग मिया मौलाइम कहते थे मिया मौरया लिखा जाए तो अच्छा होगा स्वामी नहीं होना चाहिए स्वामी परशाद मौरया पागल हो गया है अब उसके पास नतो सत्ता है इसलिए वो पागलपन में व्याकुलता में इस तरह से उलूल जूल बयान दे रहा है उदर लालु जादव की पार्टी के विधायक फते बहदुर ने भी राम मंदिर पर विवादित बयान दिया है लेकिन राम मंदिर के बहाने केंद्रिय मंत्री अनुराक ठाकुर ने भी कॉंग्रेस और पंडित नहरू पर निशाना सादा है पांक सो वर्षों का संगर्ष, सौ सालों से ज़्यादा कोट के चकर अब पूरे हो गए भवियराम मंदिर का नर्वाण भी हम सब की आँखों के समय ही हो रहा है राम नाम पर वार और पलटवार के बीच AI MIM ने मायावती को PM उम्मीदवार बनाने का दाओ चल दिया है लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल है कि क्या वोट बैंक के चकर में विपक्ष के नेता प्राण प्रतिष्ठा कारेक्रम से दूरी बना कर चल रहे हैं आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी महस वोट बैंक से प्यार निमंत्रण अस्वीकार और आप सोचिए पहले कह रहेते हैं बुलाओ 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 अब कह रहे हैं कि हम बुलाने पर भी नहीं जाएंगे लेकिन अब वक्त है आरपार के सूपर सिट विश्टेशन का आईए नज़र डालेते हैं मैजिक वॉल पर वोट बैंक की निश्टा में प्रान प्रतिश्टा से दूरी तक का विश्टेशन सोनिया गांधी, मलिका अरजुन खरगे, अधीर रंजन चौधरी प्रान प्रतिश्टा को RSS का इवेंट बता कर किनारा कर दिया है यानि इंकार कर दिया है, अखिले शादर प्रान प्रतिश्टा कारिक्रम का निमंतरण अस्विकार किया निमंतरण देने वालों को पहचानने सक्ट से इंकार कर दिया ममता बेनर जी दूसरे सामप्रदाय के लोगों की अंदेकी हो रही है ममता बेनर जी ये कह रही है सौमी परसाद मौरया, विवादों के सौमी कार सेवको को अराजक बताया और इन्हें मरवाने के फैसले को सही ठेहराया यानि कार सेवको को तो गोली मरवाई गई राम मंदिर की जो कार सेवा कर रहे थे उसको सही बिता रहे है सोचिए कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं समाजवादी पार्टी का समाजवादी पार्टी भी भीतर से ये बात अब समझ चुकी होगी बरता हुमें आगे असाउदी नोवे सी मुस्लिम युवकोस से बोले अयोध्या में जो हो रहा है उससे तुमें तकलीफ नहीं होती क्या बदुरुदी नजमल मुसल्मान भाईयों से अपील करता हूँ कि वो 20-26 जनवरी तक यात्रा ना करें और बड़ा सवाल आज का यक्षप्रस्ट क्या 80% आबादी की आस्ता कुछ नेताओं के लिए माईने नहीं रखती यही सवाल है आज का और मेरे साथ बात करने के लिए कौन कौन है आईए डॉक्टर सुधान शुत्रवेदी मेरे साथ बीजेपी के मेंबर अफ पार्लिमेंट परवक्ता है मेरे साथ विवेक शिर्वास्तव जी है लेफ्ट के नेता है मेरे साथ तैसीन पूनावाला है राजजेतिक विश्टेशक है आसिम वकार है परवक्ता AI, MIM के मेरे साथ रोहित अगलवाल है इंडिया आलाइंस के पार्टर है RLD के परवक्ता है और RLD और सफा का गड़बंदर भी है आपका भी अबिरंदर है मैं तैसीन पूनावाला शुरुवात आपसे करता हूँ सोनिया जी का इंकार खड़गे जी का इंकार अधीर बाबू का इंकार रामलला की प्रान प्रतिष्टा में अगर चले जाते तो क्या घट बढ़ जाता अमीर जी आपके शो में शिर्कत करने का मौका मैं आपका शुप्र गजार हो और जितने भी हमारे देशवासी 22 तारीक के इंतिजार करें उनको बहुत-बहुत बढ़ाई और साथ हुआद मैं भड़ी विनंता से आपसे दो सवाल पूछ सकता तो बड़ी आसान चीज है कि सुनिय जी चले जाए और खरगे जी चले जाए क्योंकि यह जो यह है कि ठीक है एक प्रान प्रतिष्टा के जो कारे प्रमोराउस में जाए और पुलिटिकली उनको नुकसान नहीं होता मैं इस बात से बिल्कुल इतने फार लेकिन आप दो चीज की जवाब दीजिए मंदिर का अब तक निर्मान कंप्लीट नहीं हुआ है अब तक कंप्लीट नहीं हुआ दूसरी चीज हमारे जो शंकर अचारिय चा शंकर अचारिय जी भी नहीं जा रहे और शंकर अचारिय जी ने क्या कहा है उसके बारे में कोई भी एक स्टेट्मेंट नहीं चला रहे क्यों तो क्या जो हमारे शंकर अचारिय जी इसमें हम सब उनके सामने अपना सर जुकाते क्या वे भी 80% 80% भारतियों के जो आस्ता है उसका ख्याल नहीं रख रहे लेकि ये पुलिटिकल विवाद नहीं है ये कोई पुलिटिकल कालिक्रम नहीं है हमारे राम जी आ रहे इतने बर्षोबाद आ रहे सब को इस पर फक्र है सब इस पर पुछ लोग है आपके यूनिट में से जो शाहिए 20 तारीकों नहीं जाएगे 30 तारीकों जाएगे 24 तारीकों जाएगे 25 तारीकों जाएगे तो क्या वे कम हिंदू है शंशन और कंकन में है श्री राम आप मीडिया के लोग वाब पे कौन से जा रहे हैं उससे इक्वेट नहीं कर सकते चले मैं वह भी छोल जाता आपने बोला कि राम लला की प्रान प्रतिश्टा हो रहे है यह अच्छी बात है तो अच्छी बात में अपना स्वीकारता देना गलत क्यों है अगर खड़गे जी वहाँ चले जाते है चलिए सोनिया जी की हो सकता है हेल्ट का इशू हो कोई और विश्य हो सोनिया जी नहीं जा पारी खड़गे जी जा सकते है अधीरंजन चौदरी जा सकते है रेक मैं आपसे सवाल पूछता हूँ सीताराम ये चूरी भी नी जा रहे है खिले शयदम ने तो निमंतरणी आस्विकार कर दिया है कि आपको लगता नहीं है अगर विपक्ष के चार नियता चले जाते तो क्या बढ़ जाता है और क्या कम हो जाता ने ने हमने तो लेफ्ट ने तो पहले ही मना कर दिया था जो सबसे पहले जो मना ही हुई है इस इवेंट की वो तो वाम पंतियों नहीं करी है और सितारा मियचुरी तो बाकाइदा मीडिया के सामने आए उन्होंने बाइट दी और अपनी रीजनिंग दी एक तो धर्म आपका अंगर्ष तो नास्तिक नहीं है अखिलेश जी तो नास्तिक नहीं है यह सपा तो नास्तिक नहीं है नास्तिक तो शंकराचार्या भी नहीं है नास्तिक तो शंकराचार्या भी नहीं है अब सुदान शुत्रवेदी शंकराचार्या से आज बड़े हो गए हैं तो वो जस्ट तोड़ना होगा इसको भाइशकार होना चाहिए इस प्रटिकल इवेंट का आप 23 को जाएए 24 को जाएए 30 को जाएए जाएए ना जाएए आपकी मर्जी यह आपका व्यक्तिकत मामला आप राम की रोग बुढ़ा करें और आप आप कहरें कि हम भाइशकार कर रहे हैं लेकिन ह हम राम मंदिर को तो मांते हैं लेकिन हम प्रान पर्टिष्टा का भाइशकार कर रहे हैं यानि आप कह रहे हैं कि राम मंदिर की तो प्रान पर्टिष्टा हो रही है उसका हम भाइशकार कह रहे है या तो आप आपको लगता है कि इस देश की 80% आबादी जो है वो फॉर ग सबसे बहतर तरीका होता है बात करने का सबसे बहतर तरीका होता है बात करने का और मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को एंडोर्स नहीं करता ना साउद्दी नोवेसी को ना भारती दिनता पार्टी को लेकिन दोनों का रुख तो एकदम क्लियर है यहां तो ऐसा लग रहा है कि एक तरह से आप करें हम भाईशकार होना चाहिए इस कारेकरम का तो कारेकरम तो पॉलिटिकल है नहीं है सब पॉलिटिकल पार्टी को बुलाया है ना हिस्सेदारी तो आपकी भी उतनी होती है ना हिस्सेदारी तो आपकी भी उतनी होती जाते तो सही जाते तो सही अगर वहां पे 5-7 विपक्स के लेता खड़े होता तो कैसे भी जिबी को क्र तो कुछ होता आप लोगों का ओके सुदान चुत्रवेधी आम नागरी को को भी अपील है और भाईशकार करने की भी बात है यह बीजेपी का इवेंट है अम नागरिक से वो पार्टी अपील कर रही है जिसका एक भी सांसत चुन के नहीं जा पाया और अभी विवेक शिवास्तों कह रहे थे कि पॉलिटीशिय पॉलिटिक्स और धर्म का नेकस्स नहीं होना चाहिए वो पार्टी है जिसने पश्चिम बंगाल में फुरफुरा शरीफ के गद्धी नशी पीरजादा अबास सिद्धी की जो मजहभी लीडर है मुसलिम धर्म ग के इकलोते representative हैं मगर 20% के कई ठाइया representative यहां आपके पास बैठे हुए मुसलिम लीग के साथ गड़बंदन करना कोई नहीं हुए और है जैक नहीं कोई नहीं कर रहा है बास्पा का प स्टैंड शंकराचार्या के बताइए जो मुसलिम धांगुरू के साथ political nexus बनाये हो कि नहीं बोला हाँ या मैं बाकी बाद बाद में करो बताओ भाई फिर भाचर देते हो आके कि politics और धरम का nexus नहीं होना चाहिए बोल भाई जवाब जवाब चलिए वो नहीं बोल पाई हम मैं जवाब देखे दो दूसरी पार्टी याद करिये राहूल गांधी जी क्या बोले थे विदेश में जाके जब उनसे पूछा गया कि आपका तो मुस्लिम लीग से गटबंदन है तो उनकी शब्द नहीं भाव भंगिमा भी देखेंगा उन्हों क्या बोला था लोगों को करते हैं उसी लिए होता और मैं एक और बात कहूंगा देखे मैं पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ढंग से लेता हूँ पहली बात तो मैं कहता हूँ अगर इन्हों ने जाने का मना किया है तो अपनी परंपरा का नुरूप किया है 49 में मूर्तियां हटवाने के प्रयास करने वाले नहरू जी से लेके उसके बाद मुसल्मानों को भड़का कर 61 में मुकदमा दर्ज करवाने वाली कॉंग्रेस से लेके चाचट में गो रक्षक संतों पर गोलिया चलवाने वाली कॉंग्रेस इंद्रा जी के जमाने में 1976 में जब रुटीन खुदाई में अठट खंबे निकलाए तो कम्मिनिस्टों के दबाओ में उसको रुकवाने वाली इंद्रा जी की कॉंग्रेस तो राजीव जी के जमाने में कारसिवकों के हत्यारों का समर्थन करने वाली कॉंग्रेस तो नर्सिमा राओ के समय में प्लेसेज और वर्शिप एक्ट लाने वाली कॉंग्रेस तो सोनिया जी के समय में राम को कलपनिक कहने वाली कॉंग्रेस और हिंदूों को आतंकवादी कहने वाली कॉंग्रेस जो कर रही है वो अपने गुणों के अनुरूप कर रही है हाँ मगर अगर इनके आँक किसी के दिल में थोड़ी सी सच्चाई होगी तो शायद मुझे लगता हो उनको भजन याद आ रहा होगा हरियोम शरण का पुराना भजन था मैली चादर ओड के कैसे द्वार तिहारे आऊं हे पावन परमेश्वर तेरे मनी मन शर्माऊं इनके परिवार के लोग यही बोल रहे होंगे कि मैली चादर ओड के हमारा शंक्राचार्या के लिए भी गादी जाएगा तैसीन पुरावाला की बारी है कोकि उनका आडियो और वीडियो दोनों चला गया था तैसीन पुरावाला जवाब की बाद सुदानचु ने रखी कि कॉंगरेस अपने इतिहास को फॉलो कर रही है इतिहास को फॉलो कर आए तभी राम मंदर की प्राण प्रतिष्टा में नहीं जा रही है और खामियाजा हमने देखा है राम का विरोध करने का कॉंगरेस पॉलिटिकल अमी जी सुदानचु जी की मैं बहुत आदर करता हूँ सुदानचु जी ने अपनी बात समाप्त के ये कहते है कि कॉंगरेस का जो एफ़ेड़ विता हला कि राम मंदर को लेकर नहीं राम सेटू को लेकर था कि राम जी कालप देखे यही बात महिशर्मा जी ने फ्लोर ओफ दा हॉस ते कहीं कि मानने मोधी जी ऑस पारलेमें। महिशर्मा जी पेकं रिखे माशर्मा के मंदिर का जो निरमान का का में बहूब मकें कndra справकर ने कोई कोई contribution ने भीयार सकार में की सरकार की थी माहशर्मा जी परको कालपनिक बदाने वाले आज Congress पे यारूप लगाते हैं, मैं इस तू-तू मेमे में नहीं गिनना चाता हूँ, इनकी क्या मजबूरी है कि आज भी संजीन इशारत के साथ के गटबंदन में जिन्हों ने राजा राम और राजा दर्शत को क्या-क्या उन्होंने का मैं उसमें भी नहीं गिनना चाता हू यह विवाद का विशेलिए, दो सवालों के मानने सुदानशु जी जवादे, एक, चारो शंकर अचारिया नहीं जा दे, और शंकर अचारिया जी को मैं बर्बैटम कोट कर रहा हूँ, वे कहते हैं कि यह क्या जरूरत थी कि आप 22 जैनुवेरी को यह मंदिर का उड़गा, यह प्रान परतिष्टा का कार्यकरम कर रहें, जबकि मंदिर निरमान का कार्यव पूरा नहीं हूआ है, और जो मंदिर का जो भी मंदिर में होता है, वो पॉलिटिकल पार्टी के हसाब से ने, यह शास्त्रों के हसाब से उड़गा और शूदानशु जी बहुत घ्यानी यह तो जब मंदिर का अब तक completion, निर्मान complete में हुआ है तो क्या ज़रूरी है आपको ये करना ये शंकर अचारी जी पूछे क्या शंकर अचारी जी, चारो शंकर अचारी अभी 80% भारतियों के विरोध है ये बात तो नहीं है दूसरी बात सुदान्चु जी कोई पार्टी में अगर व्यक्ति एक बाई जैनुवरी को नहीं जाए मानो ओट कहते हैं तेजी जैनुवरी को जाए तो भगवान राम तो कंकन और शंचन में मौझूद है तो इसमें गलत क्या है आप क्यों चाहते हैं कि बाई जैनुवरी कोई आए पर आप इसके पहले ये बताए कि जब शंकर अचारिया कह रहे है कि मंदिर का निर्मान का कारिया अब तक पूरा नहीं हुआ है तो क्या जरूरी है तो फिर भाजपा इसमें क्यों कह रही है कि ने इस वक्त ही करना है अधिक्तर पॉलिटिकल पार्टियों को ये कहना है कि क्योंकि ये बीजबी का कारेकरम हो गया है इसलिए हम इसमें नहीं जाएंगी देखिए पहली बात तो मैं कह दूँ पुना कह देता हूँ जो फुरफुरा शरीफ के गदी नसीम, मौलवी, मुकर्रम, मुफ्ती और बारी के आगे सज़दे करने वाले लोगों को आज शंकराचार की याद आई है ये अपने आप में एक सुख़द अनुटी है स्वामी निश्चला नंद जी का स्वामी निश्चला नंद जी कोई बात नहीं कर लें इनको एक बात के बाता हूँ अब मैं बताता हूँ पहली बार दिल्ली के शाही इमाम का फत्वा अपने पक्ष में 1980 में इंद्रा गांदी ने जाकर जारी करवाया था और तैसीन भाई आप युवा हैं आपकी उमर हमसे कम है इसलिए शायद आपको नए याद हो मगर हमें बच्पन का याद है 1987 की बोर्ट कलब की रैली पर इमाम बुखारी ने एलानिया कहा था कि ए राजीव गांदी सुन लो तुमारी मा भी हमारे आगे जुक कर ही हकूमत करती रही और आइंदा अगर तुम्हें इस मुल्क पे हकूमत करनी है तो हमारे आगे जुकना पड़ेगा दूसरा मैं कहना चाहता हूँ कि इन लोगों के सामने समस्या ये है कि हम कभी नहीं क्लेम करते हैं अब स्वामी निश्चिला नंग जी का बयान पूरा बताओ ना मेरे भाई मैं दर्शकों से कहूंगा जाके देख लीजिए उनसे मोदी जी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा प्रधान मंतरी मोदी जी की मैं इस बारे में प्रशंसा करता हूँ कि कम से कम वो अपने को सनातरी हिंदू कहते हैं और जाकर वहाँ पर आयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के कारिकम में जा रहे हैं वरना अगर वो सेकुलर के चक्कर में परते तो आयोध्या जाने से भी कतराते अब यह पूरा वाक्य बोली है ठीक है उन्होंने कुछ टेक्निकलिटी की बात कही है उस टेक्निकलिटी के ओपर डिसकेशन करने के लिए हम में से कोई अधिकरत नहीं है क्योंकि शासरों का जितना ग्यान उनको होता उतना तो हमको नहीं है परन्तु जो राजनेतिक पक्षाप कह रहे है प्रधान मंत्री जी की उन्होंने इस पष्ट रूप से तारीफ की है ये कहते हुए कि कम से कम उन्होंने ये साहस दिखाया है और जो उन्होंने कहा कि अगर सेकुलर के चक्कर में पढ़ते तो नहीं जाते तो दिख रहें सेकुलर वाले राम से परहेज रखते हैं और इमाम साब के आगे सजदा करते हैं जी जी मैं आसिम वकार आपका रुक करता हूँ आपने जो आज मायावती पर बयान दिया जो कि आज की टॉप हेडलाइन में उस विशे पर बाद में आऊँगा असिम वकार लेकिन अभी इस विशे पर आता हूँ क्या आपको लगता है कि अगर प्रान प्रतिष्टा में नियौता मिला तो नियौता स्विकार करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था पॉइंट नंबर टू क्या आपको लगता है कि खास तर पर विपक्षी दल अपनी पोलिटिकल रेलेवेंस को चैलेंज कर रहे हैं इसे अगर देखिए पहला सवाल आपने पूछा कि किसको जाना चाहिए किसको नहीं जाना चाहिए ये जाती मामला है ये फैसला हर इनसान को खुद करने दीजे कि कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा मैं किसी को मशवरा देने वाला नहीं होता हूं कुई भी दूसरी बात भारतीयंता पाल्टी किसी भी बात का कोई जवाब नि देती है भारतीयंता पाल्टी से ये लोग पूछ रहे हैं शंकरा चार पे बोलिये सुदानशुत्र तिरुएदी जी किसी बात पे बोलने में पेतेयार नहीं है और तीसरी बात विपक्ष जो बड़े मुद्दे हैं उनको मुद्दा ही नहीं बना पा रहा है जिस तरह से भारती अंता पाल्टी तिल का ताड़ बनाती है उस तरह से बहुत बड़े-बड़े मुद्दों को भी विपक्ष भोनाई नहीं पाया अगर आप यहां पर बात कर रहे हैं देखे रामंदिर बन रहा है बाइस तारिक को प्रधान मंत्री जी प्राण प्रतिष्ठा करेंगे तो करेंगे इसमें ना वो हमारे कहने से रुकेंगे ना आपके कहने से रुकेंगे ना खिसी शंकराचार की कहने से वो करेंगे आप देश को यह तैय कर लेने दीजे कि देश के जो हिंदू है वो शंक्राचार को अपना धार्मी गुरु मानते हैं या मोदी जी को मानते है बही तो हिंदू को तैय करना है कि शंक्राचार जी के साथ खणे है या मोदी जी के साथ खणे है धरम बड़ा या बीजेपी ने दीजे मैं एक जिकर करना चाहरा था आपसे जी मैं जो कह रहा हूँ ना भी पच्छ मुद्दा नहीं बना पाता या कैश नहीं करा पाता मैं एक डेट बता रहा हूँ आपको 23 दिसंबर सन 2022 यह बहुत बड़े एक लीडिंग अख़बार की मैं खबर पढ़ ला हूँ मैं नाम नहीं लेना चाहता अगर आप कहीज़ेगा तो मैं नाम भी ले लूँगा अख़बार का 23 दिसंबर सन 2022 को एक अख़बार में रिपोर्ट शाया हुई वो रिपोर्ट यह थी कि लोग सभा में भारत की लोग सभा में बीजेपी के एक सांसद कार्तिकेई शर्मा के सव पर इस्पेस मिनिस्टर जितेन सिंग जी जवाब दे रहे थे और उन्होंने कहा कि राम सेतू के साच्छे नहीं मिले उन्होंने कहा कि सेटलाइट से देखने पर छिचले पानी में आईलैंड और चूना पत्थर तो दिखाई दे रहे हैं लेकिन इस बात का कोई पुक्ता सभूत नहीं है कि राम सेतू यही है आप समझेगा बीजेपी सरकार के मिनिस्टर बीजेपी की सरकार के मिनिस्टर अपनी सरकार में लोग समा में बयान दे रहे हैं और इससे पहले जो एक दोर चला था कि उस पे एक बहुत बड़े फिल्म स्टार साब हैं उन्होंने नाच कूट कर एक फिल्म मना दी बड़ी अच्छे कुमार जी अब मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ कि ये खबर क्यों दबाई गई और क्यों नहीं उठाई गई बारतिंता पार्टी पहले तो साफ करें कि राम सेतु के सबूत थे या नहीं थे और अगर अभी नहीं थे तो पहले कैसे थे और अगर पहले भी भी नहीं थे तो बीजेपी ने पहले जुट बोला था या आप जुट बोल लेए दूसरी बात आप ने असद वैसी साब के बारे में कहा असद वैसी साब ने किसी तरह की कोई गलत बात नहीं कही है देश नहीं पूरी दुनिया का मुसलमान दुखी है बाबरी मस्जित के जो 6 दिसंबर को हुआ और उससे ज़्यादा दुखी है जब फैसला आया फैसला हम सबने माना किसी ने सरवोश ने आले के फैसले पर कोई टिपड़ी नहीं की नहाम उसका किसी तरह से सरवोश ने आले का विरोध कर रहे हैं लेकिन तकलीव तो है हमको जिस मुसलमान को तक घ़न नहीं नहीं है दिल से और जहन से मुसलमान ही नहीं यह तो भड़काने का काम है अफ़न मुसलमान नहींए कि दिल और जहन परदानमंत्री जी ग़रिंटी ले, ग्रह मंत्री जी गरिंटी ले सुरच्छा की, कि सफर करने पर मुसलमानों के साथ कोई हासा पेश्र ररा! खारना है भड़काना है यह तो सब कुछ है इसने मेना निवेदन है कि राश्टी टेलिविजन पर तो यह मत करिये यह मेसिज यह जाएगा इसका मैं प्रदान मंत्री जी से गुदारिश कर रहा हूँ ये तो जब कुछ हुआ ही नहीं है मतलब ये तो ये बात है जैसे महभूव मुफ्ती कहती थी कि 370 के बाद फलाना हो जाएगा ढमकाना हो जाएगा ये ये डाट्स ता पॉइंड चौकर सुदांचू तरवेदी उके होड़ाओन असीम आसीम जी थी आपने फर लबात को रका असीम जी असीम आपने बात को रका सुदांचू का रे लगाइज जरूरी हो रहाएगा ठीक लाइन एक लाइन सुधान्चू भाई से खाली इतना पूछ जिए कि इनके मिनिस्टर ने जो राम सेतू बयान दिया है उससे ये सहमत है या नहीं है उके सुधान्चू देखिए पहले मैं करोणो दर्शकों से कहूंगा देखिए एक और सेकुलरिजम का चेहरा आया है पार्टी का नाम है All India मजलिसे इतिहादूल मुसलमीन और वो सेकुलरिजम पर भाशन नहीं दे रही है हिंदू धर्म पर भाशन दे रही है वो शंकराचार पे टिपणी कर रही है और वो सेकुलर है देखिए एक और चेहरा सामने आ रहा है जबकि मैंने किसी भी चीज से बचने का प्रयास नहीं किया सीधा सीधा जवाब दिया है परंतु यहाँ पर मैं एक बात पहले राजनेतिक कहना चाहूंगा जानते हैं असी मकारेशा क्यों बोलना है अभी जो सारा प्रकरण हुआ है उसमें लीड किस ने लिए ओवेसी ने लिए ना पहले ओवेसी खुलके खड़े हुए मंदिर के खिलाफ फिर क्या हुआ कि ये बाकी सब जो मुस्लिम वोटों के अलंबरदार जंडा बरदार फर्मा बरदार थे इनमें खलबली हो गई ऐसा ना हो कि ओवेसी सारी डाल गटा गट पी जाए तो अब ये लोग फोर्स हुए कि भाई हम भी नहीं जाएंगे ताकि वो बीस परसेंट में कोई दूसरा बटवारा न करने पाए या दिभी मेरा मनना है बीस परसेंट में कोई ऐसी बात नहीं कबल कटर पंथी वोटों में बटवारा न करने पाए अब देखिए उसके बात तो अब देखिए असीम वकार साहब की हिम्मत बढ़ गई ना अब वो कहने लगे वो गारिंटी ले कि उनके साथ ये नहीं होगा वो नहीं होगा यानि उन्होंने कह दिया जिसके जो साथ में है वो मुसल्मान ही नहीं है तो असीम वकार साहब इसका मीनिंग ये निकला कि जो हिंदू धरम का चोंगा ओड के खड़े हुए है सामी परसाद मौरी जैसे लोग वो दिल से क्या है अगर आप कह रहे हैं कि जो मुसल्मान है अगर उसके दिल में दर्द नहीं है तो वो क्या है तो इनकी मीनिंग से अपने आप निकल गया कि जिनके दिलों में दर्द है वो क्या है वो बात इनकी बात से बिलकुश साफ हो गए अब राम सेतु पर जवाब देता हूँ जिनाप पहली बात कार्थिके शर्मा भाजपा के नहीं इंडिपेंडेंट एमपी हैं आपको पता होना चाहिए वो हरियाना से है और आपने एक कौन से सवाल की बात कहिए भाई मैं तो राजसभा में था मुझे ऐसा कोई ध्यान नहीं होगर है तो आप बता दीजिए पर एक बात बताना चाहता हूँ एक दौर था जब कहा जाता था राम सेतु नाम की कोई चीजी नहीं थी पर जो आपने का सेटेलाइट पिक्चर ने दिखाया था असी के दशक में नासा की सेटेलाइट पिक्चर ने 86-87 में राम सेतु दिखाया था और सुनिये हमें बच्पन में पढ़ाया जाता था ना संगम जो है गंगवा जमुना और माच्छलोजिकल सरस्वती पे है उसका ट्रेग भी सेटेलाइट ने दिखाया था राम मंदिर के अंदर रेडार मैपिंग गाउन पेनिट्रेटिंग रेडार में दिखाया था इसलिए भी इतने डर गए हैं कि काशी विसुनात पे कोट में गए हैं कि रेडार से भी नाए चिंता मत करिये टेक्नोलजी जो जो आती जाएगी सारी बाते साफ होती चली जाएगी मगर मैं राजनेतिक तोर पर ये कहना चाऊंगा कि जो कुछ किया इन दलों ने उन्होंने ओवेसी की पार्टी की विक्री कर दी उनको लीड दे दी है और आप एमाई एम हो गए है ये लीडर हो ये जिनको दर्द है जिनको दर्द नहीं है वो मुसलमान नहीं है फिर पलेट के सवाल आएगा जिनको खुशी नहीं है क्या वो हिंदू नहीं है सवाल आएगा फिर ये बिलकुल आप सवाल कीजे बिलकुल सवाल कीजे मैं तो देखिए भारतिन्ता पाल्टी को 2019 के चुनाओं में 37.45% मिले और एंडिय को मिले हैं 45% 45% एंडिय राश्टिय जनतान्ति गडबंधन को वोट मिला तो 55% विरोध में पड़ा है सर ऐसा नहीं है कि 55% जो लोग हैं जिन्होंने भारतिंता पाल्टी के विरोध में वोट दिया है वो भारत के नागरिक ही नहीं है या भारत के सिर्फ वही नागरिक माने जाएंगे जो बीजेपी को वोट करते हैं वही हिंदू है बाकी हिंदू नहीं माने जाएंगे सर आपने तो खुदी लाईन बड़ी कर दीन आपने तो बोला कि जिसको दुख नहीं हैं वो करें देश में ऐसा नहीं है कि सारे दलितों को आप हिंदू बना देंगे जो दलित हैं वह अपने को दलितु कहते है जुझे ब्रेक के लिए रुखना कर विपक्ष ने बहुत गलत किया है ये वो ट्वीट कर रहे हैं रादे मौल लिख रहे हैं ये ट्वीट परड़ा हूँ मैं मोटरोला के फोन से रुकूंगा एक अंतराल के लिए लेकिन ब्रेक के उस पार इस सर्चा को आगे बढ़ाएगे विएच पी ने एक बड़ा बयान दिया है अकिलेश को जवाब दिया है विश्विंदू परिशत ने आलोक कुमार बोला है गोली कांट को भुला कर हमने निमंतरन बेदा था यानि जो कार सेवकों पर गोली चलाई थी सबसापा की सरकारती उस गोली कांट को भुला कर हमने समर्तन बेदा था किसी का को ना ज के हैं गड़बंदन में है सपा के साथ वीएच पी कह रही है कि गोली कांट जो गोली चलवाई थी कार्शेवकों को उसे भुला कर हमने निमंतरन भेजा था क्या आपको लगता नहीं है कि स्विकार कर लेना चाहिए था और ये तर्क मैं किसी को जानता ही नहीं तो निमंतरन क बोलने का मौका दिया इसमें आपने भाजपा प्रवक्ता को चार बार बोलने का मौका दिया परन्तु मुझको 40 मिनट बाद दिया क्योंकि आपका शो है तो आप जो चाहें वो कर सकते हैं बस ऐसे ही ये 22 तारिक वाला जो कारिक्रम है ये भारती अंता पार्टी का व्यक्त लेने वाले भारती अंता पार्टी वाले ये बता दें कि कौन सी ऐसी व्यवस्था है सनातन धर्म के अंदर कि मंदिर ना जाने पे आप मुझे सनातन विरोधी कह देंगे या कौन सी ऐसी मंत्र है जिससे आप मुझे सनातन से निकाल देंगे अब तो शंक्राचार जी भी न बाद में जाएंगे तो उनको आप उनसे बड़े हो गए क्या आप जो आप ये कह रहे हैं कि सहाब जो 22 तारी को नहीं जा रहा वो सनातन विरोधी हो गया तो इस्तिती ये है कि भारती अंता पार्टी अपना प्राइवेट करेगी और मैं सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट करता हूँ कि 22 तारी को कैमरा मेन हटा दीजिए उस इवेंट से उसके बाद मैं देखना चाहता हूं कि भारती अंता पार्टी के कौन-कौन नेता वहां पे जाते हैं मंदिर के अंदर सबसे पहले प्रवेश कैमरा मेन करेंगे या व पुल भुला दिया विशबीने गोली कांड को तभी तो आज भारती अंता पार्टी में उन नेताओं को भी नेता मिला है जो उस समय समाजवादी पार्टी में थे जब गोली कांड हुआ था जैसे और आपको इतना डर्द है जैसे किसको निमंतर मिला है भीजेपी में उस समय गोली चरवाई की नाम लीजिए बताया तो मैंने S.P. बगेल भारती इंता पार्टी के सांसर निमंतर मिला है आप किराए में अब मुझे मैं दो बार बोल चुको है आप मुझे कितनी देर बोलने दोगे आपका हक है आपने अपनी बात को रखा एड़ मिनट पौने दो मिनट मिला है पहले तो मैं इनको इस पश्ट कर दू जराब चार लोग है तो चारों के सवाल भी हमी से हैं और ये चार तो आप लोको गड़बंदन वाले हैं एक दूसरे को दिये गए समय को गुगावारा नहीं कर पा रहे हैं सीटे कैसे गवारा करेंगे ये देखने की बाद असीम वक आपको आसीम वकार से बात करेंगे तो मैं आसीम वकार से आपकी डारेक्षी बात करा दूगा लेकिन अभी सुधान शुर जी आपकी बात का जवाब दे रहे हैं क्योंकि आपने बीजे पीसे पीन चार समय किसी से भी बात कर सकता हूं निमंतर्ण का किसी राजनेतिक दल से कोई मतलब नहीं है आलोक कुमार जी ने उस संदर में कहा कि हमने उस विशे को भुला कर भी यह करने की का साहस किया मगर साफ दिखिया कि आप उसी दौर में पड़े थे और आप तो RLD के प्रतरी नहीं जनाब उस दौर में आपको या विधान सभा में 56 भाजपा के थे उनके सपोर्ट पे टिके थे गोली कांट के समय जब आडवानी जी का रत रोका था हम लोगों ने उस समय समर्थन विड्रौ कर लिया था और आप चाहिद भूल गए मुक्षमंतरी तो बनना था चौदरी अजीस सिंग जी को पर उस समय व पाद में गुरू गुडर है चेला सक्कर हो गए वो उनसे आगे निकल गए तो साहब उस जमाने की भी राजनी थी हम लोगों को पता यदि आप उस दौर में जाते तो अगर सबसे बड़ा धोखा किसी के साथ हुआ था तो चौदरी अजीस सिंग के साथ हुआ था मगर रामराज जी के लिए कही गई बैर नकर काहूसन कोई राम प्रताप विशमता खोई और यह भी यानि हम किसी से बैर नहीं किसी से भी चमता नहीं और जिन लों को आपती है कि मोदी जी क्यों जा रहे हैं तो सोमनात का उद्गाटन किस ने किया था तो सरदार पटेल नहीं स जरती से उठकर एक विक्ति आया है जो पटेल जी उस समय थे मोदी जी आज खड़े है यारी पटेल जी की विरासत के साथ हम खड़े और नहीं परिवार अपनी विरासत के साथ खड़ा है तो देश की जंता को बहुत साफ पता है दूद का दूद पानी का पानी है कि कौन क इसके साथ खड़ा हुआ है मगर अभी देखिए अभी देखिए असीम बकार साब ने कुछ और बोलेंगे अभी कुछ और बोलेंगे या और फिरकी मारेंगे क्योंकि अब देखिए दो लोग ऐसे बैठे हैं अब यह विवेक जी बैठे हैं इनकी पार्टी कोई नहीं है इ समाजवादी पार्टी कितना सभाल करफाएगी जी जी तैसीन पुनावाला कुछ एड़ करना चारहे हैं अधिक तर तो वकार जी से इतिवाक नहीं रखता हूं लेकिन जो नो ने राम सीतू की यही बात ने उठाने वाला था डॉक्टर जेतेंदर सिंग जी ने पार्लिमेंट में जवाब देते हुए सैटलाइट का जो उन्होंने बताया का लेकिन उसके अलावा भी मानने सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान चीफ जस्टिस के सामने चंदर्चूट के सामने तीन बार वर्तमान सरकार से मौझूदा सरकार से पूचा गया है आप जो प्रीविस ऐफिडेविट है उस पर काय में या चेंज कर रहे है और सुब्रमनियम स्वामी जी ने कहा है कि इसको नैशनल हेरिटेज डिक्लेर करना चीए राब जीटो को बरतमान सरकार ने आज तक तीन बार के बावजूद इस पर कोई फैस्टा नहीं किया आप फेबरूरी की तारिक मांग रहे है और मासीता मासीता जिनका जनम हुआ है वो जन स्थांको में टिकल बनाने वाले महेश अर्मा जी और वहाँ पर जी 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 संक्षेप में संक्षेप में टाइम लिमिट को वालो करें चुदान चुती सेकिंड में जवाब देन अस्यम वकार देखे पहली बात बहुत इसपष्ट कर दूँ जनाब वो जो एफिडेविट कॉंग्रेस ने दिया था वो तो जब भाजपा ने विरोत किया था तुरंद विड्रॉकर लिया था दो दिन में भाई वो एफिडेविट अभी कहां स्टेंड कर रहा है और दूसरी बात मैं कह सकते हैं कोई सांस्कृतिक दरोर हैं इसके बारे में बोलेगा संकृतिक मंतरी कित्त मैं मैं असीम वकार सहाब से पूछना चाहा रहा था कि आपने कहा कि विपक्ष मुद्ध साही से नहीं उठा पाता है तो आप कब सत्ता में आए यह जनता को बताइए क्योंकि हम तो यही समझ रहे थे तो आप क्यों नहीं मुद्ध उठा जाएं आपका कौन सा पैक्ट हो गया भारत की अंता पार्टी के साथ क्योंकि सुधाण भाई इतिहास काफी बता चुके अभी सुनिये तो उड़ता तीर मत पकड़ा कीज़े जाट आपकी party को वोटर है वो समाजवाधी party को वोट रोट ही नहीं देता है समाजवाधी party की सैकिल के जहां-जहां पर दोंड़ कर दोंड़क है और नहीं को एकसेप्ट किया है मेरी बात तो सुन लो उड़ता तीर मत पकड़ा करो तुमने उड़ता तीर पकड़ लिया जाटो ने BJP को वोट किया और जाटो की टेंडेंसी यह है कि जहां पर हैंड पंप है वहां तो दे देंगे वो मुसलमान का वोट ले भी लेंगे लेकिन जहां सैकिल और पंजा होगा महाँ टोटल जाट BJP में जाता है और हो सकता हो कि उत्तर में जो विदान सभावा चुना हुआ था तो उसमें रोहित अगरवाल का वोट भी बीजेपी उगया हो आसी मकारी गरणटी है कभी बीजेपी में नहीं जाएंगे और तुम लोग की गरणटी है कि तुम कभी बीजेपी नहीं जा सकते हो और मैंजा बोलाओ और वहां से आपने टिकेट में पर्चा भरने वाले दिन आप हस्पताल में भरती हो गए थे अरे मेरी बात को सुननो पूरी पूरी नहीं जाएंगे दिन आप अप करने के बाद आप आप अस्पताल में भरती हो गए थे और वह चंदा अभी तक वापस नहीं किया आप ने आप शायद भूल गए अब दूसरे वेक्ति को भी चांस देंगे न अपने जवाब देने का लिए अरे मेरी बात तो सुन लो जो सर अमीश भाई एक लाइन बोल ला हूँ जिस ने कभी भी जिसकी पार्टी और जिसके नेता ने कभी भी बीजेपी से हाथ मिलाया है उसके मूपर तू और जिस नेता ने बीजेपी से जिसके पर्दे के पीछे सूटकेस लिया हो भारती यंता पार्टी से पाक्ट करके सूटकेस लेकर अपनी पार्टी जो चलाता हो उसके मुपे थू अपने बश्मान भाईयों के साथ दोखा करता हो और बुसल्मान वोटरों का तोदा करके भारती इंता पार्टी को बारती इंतां पार्टी के सटक करता हो उसके मुपे थू मैं तो मुसलमान वे गाहँ रहा हूं कि जहां भी आरेलडी का कंडीरेड हो उसको वोठी मईदो यगदार है जहां भी आरेलडी कंडीरेड हो वहां बीकोल वोट मत दो अरे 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 ázτι लंगाना में मुसलमानों ने आपको वोट नहीं दिया तिलंगाना में मुसल्मानों ने आपको वोट नहीं दिया, आप सायद भूल रहे हैं, तिलंगाना में आपकी सरकार नहीं रही, तिलंगाना में आपको मुसल्मानों ने नकार दिया, और बता दिया कि आप भार्टी इंदा पार्टी के एजेंट हो, ये तिलंगाना के मुसल् जी देखिए सुदांशू तुरवेदी जो भी कह रहे हैं तो मैं इनको रिमाइंड करा दू एक तो एक समय था जब इनकी दो सीटे थी दो ही मेंबर पार्लेमेंट था और एक ऐसा भी समय था जब वाजपई जी की दोनों के डिनिया खराब जी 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 और आजीव गांधी ज उसको समझ देने पहले सुदांशू 10 सेकंड 10 सेकंड पता नहीं है क्या समझाने का प्रयास कर रहे हैं साब अगर अटल जी विदेश के दोरे पे थे तो कोई भी मेंबर आफ पार्लेमेंट अगर सरकारी डेलिगेशन विदेश के दोरे पे होता है तो यह नियमान उसार है क जी उसकी भी तबियत खराब होगी तो सारा खर्चा सरकार उठाएगी और आप उस कल्चर की है जो इस देश का है जिसको बेच के खागए हो 2014 के बाद अरे भाई सोचिए कि आटल जी नेता पुर्टिपर्न की बात नहीं है उसकी मेरे बेकोप आरपार के सब्सक्राइब औ मीनिंग बताऊंगा क्योंकि बदलते हुए वर्ड ओर्डर में भारत की पोजिशन किस उचाई को छू रही है इसकी सबसे बड़ी जलक आज गुजरात में चल रहे वाइब्रेंट गुजरात सम्मिट में हमें साफ साफ देखने को मिली आपने UAE के प्रेजिडेंट शेख म मुहमद बिन जायद अलनायन को किसी भी बड़े पब्लिक फरम पर या फिर इंटरनाशनल मंच पर बोलते हुए नहीं सुरा होगा लेकिन मोधी डिप्लोमेसी का असर देखिए इंपाक्ट देखिए वाइब्रेंट गुजरात सम्मिट के लिए गुजरात पहुंचे शेख कर हैरानी होगी कि पिछले साल यूए इए ने कोप 28 कॉंफरेंस को होस्ट किया था तो कि एक बड़ी कॉंफरेंस है इसके बावजूद शेख मुहमद बिन जायद ने उस मंच पर कोई स्पीश नहीं दी थी हो सकता है कि मोधी विरोधियों को ये बेहत सामान ने घटा लग जब वाइबरेट गुजरात में स्पीच देने के लिए आए तो उन्होंने श्री नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री औव भारत कहकर प्रधान मंत्री मोधी का अभिवादन कर दिया और इसके बाद जो हुआ वो आप इन तस्वीरों से देख लीजी Honorable Shree Narendra Moody Prime Minister of Bharat वाइबरेंट गुजरात Global Summit में Reliance Industries की चेर्मेन मुकेश अंबानी ने मोधी है तो मुमकिन है के नारे का मतलब समझाया और कहा कि मेरे विदेशी में तर पूछते हैं कि मोधी है तो मुमकिन है का क्या मतलब होता है तब मैं उन्हें बताता हूँ कि इसका मतलब नामुमकिन को मुमकिन बना देने वाला होता है तब से वो भी मोधी है तो मुमकिन है कहने लगे है लेकिन बात सिरफ इंटरनेशनल डिप्लोमेसी की नहीं है भारत की बरती शक्तिका एक और परिचायक सबूत देख लिजए दुनिया भर में चल रहे है आर्थिक सुस्ती के बीच वर्ड बैंक भारती एकनॉमी का लोहा मान रहा है वर्ड बैंक ने का आए कि दुनिया भर में एकनॉमिक स्लोडाउन के बाब जूद बारती एकनौमी आने वाले सालों में शानदार रफ्तार से तरक्की करने वाली है तो इन तथ्यों को देखिए और खुद अंदाज़ा लगाईए कि मोदी है तो मुम्किन है कदावा कितना सही है और कितना गलत अपनी वारी को मैं विराम देता हूँ आपने इस कारेक्रम को देखा आपका आभार